Hello Friends, चलिए आज हम देखते हैं स्वीट पोटैटो और हिंदी में बोलते हैं शकरकंडी का जो चाट कैसे बनाएँ। हाँ, तो उसके लिए हमने सबसे पहले देखिए स्वीट पोटैटो मतलब शकरकंडी ले लिया हम, उसको पानी में सबसे पहले बॉईल कर लें। और आप चाहें, आपका पास समय है तो डायरेक्ट ऐसे भी आप कोयला के आग पे अच्छा से पका सकते हो। तो उसके लिए हमको क्या-क्या चाहिए, हमने सारा रेसिपी आपका सामने शो करके दिखलाया है। और जिसमें हमने लिया हूँ ऑनियन चॉपिंग किया हुआ। तो सबसे पहले हमने एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में ये देखिए सरसों का तेल, उसका जो टेस्ट होता है ना बहुत अच्छा होता है। और सौंफ चाहिए, ग्रीन सौंफ, गोटा जीरा, हम इसमें डाले हैं ब्लैक पेपर होल्स और थोड़ा सा गार्लिक है ना। और इसमें दो चार पीस स्लाइस जिंजर मतलब अदरक डाल लें। और ऑनियन का जो क्यूब साइज कटिंग किया है आप उसको भी ऐड कर लें। इसको थोड़ा सा फ्राई होने दें। और उसका बाद जो है फ्राई हो जाने के बाद आप जो ड्राई चिली होता है ना, वो ड्राई चिली को कम से कम रात में ही भिगो लें। रात में भिगोने के बाद जो है उसको अच्छा तरीके से उसका अंदर का जो पार्ट्स मतलब दाना होता है वो निकल जाएगा। उसका बाद जो है आपको ऐड करना है, जो हम अभी आपका सामने ऐड करके दिखला रहा हूँ। और ये अच्छा तरीके से भींग भी गया है, क्योंकि चाट्स बनाने के लिए सबको सबसे पहले आपको सॉसेस का ज़रूरी होता है, मतलब चटनी का ज़रूरी होता है। तो कैसे बनाएं, तो उसमें हम ये देखें थोड़ा सा नमक, हल्का सा पानी और ये रहा अमचूर पाउडर जो खट्टा करने के लिए आपको काम आता है। हाँ, आप लोग सोचते होंगे ये शकरकंडी का चाट कैसे बनेगा ना, तो ये देखिए, मतलब आप लोग ये मत बोलिएगा बिना कोयला को कैसे बनाएं, कोयला तो चाहिए। तो हमने एक बाउल्स में कोयला को आग लगा के इसको अच्छा तरीके से जो बॉइल्ड हो गया था हाफ बॉइल्ड, अब हम इसको पकने देते हैं। जब ये अच्छा तरीके से पक जाएगा तब हम इसको क्या करेंगे, कैसे चाट बनाएंगे, तो इसको देखने के लिए वीडियो को स्किप ना करें और अंत तक देखते रहें, है ना। तो ये देखिए काला काला सा दाग आ गया, मतलब पक चुका है। और इसको हम अच्छा तरीका से ऊपर का जो छिलका होता है वो हम हटा लेते हैं। और इसको देखिए पीसेस कैसे बनाना है, बॉइल्ड भी अच्छा तरीके से हो गया है। और आप सोचते होंगे आलू है, ज़रूर स्वीट पोटैटो भी इसको बोलते हैं। वो जो हमने आपका सामने बनाए थे उसको हम पेस्ट कर चुके हैं। फिर से उसी नॉन स्टिक फ्राई पैन में हमने ऐड किया हूँ। और इसको ऐड करने के बाद हम फिर से इसको हल्का सा पकने देंगे। और आलू का जो पीसेस बनाए हैं, शकरकंडी का पीसेस जो बने, आप उसको इसमें ऐड कर लें और चाहें तो इसको थोड़ा सा फ्राई करके भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन हमने इसको डायरेक्ट ऐड किया हूँ क्योंकि इसका टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो है ना बहुत ही यूनिक रेसिपी। और आप सोचते होंगे ये शकरकंडी को क्या बनाने वाला है, तो साथ में ये क्या हम डाल डाल रहे हैं, राइस का जो मतलब फ्राई करके जो बनाते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में मुरही बोलते हैं, वो हमने ऐड किया हूँ। और इसका साथ ऐड करने के बाद जो खाने का जो टेस्ट है स्वादिष्ट कुछ और है। तो देखने में है ना लजीज। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड जो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और ऐसा ही यूनिक रेसिपी देखने के लिए Shiv Shankar Chef channel पे आप लोग अच्छा अच्छा रेसिपी देखते रहें और Shiv Shankar Chef channel को कमेंट करते रहें और शेयर करते रहें और वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए हमने ऊपर में जिंजर जो है स्लाइस किया हुआ, धनिया पत्ता और साथ में प्याज जो है चॉपिंग किया हुआ, ऊपर में मोरी जो है हमने ऐड किया हूँ। और देखने में जो जितना अच्छा लुक लग रहा है, खाने में भी उतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ।